तो हलो दोस्तो मैं आपका दोस्त आपका होस्ट मिश्टर वास सिंग डिपल वन गाई जैसे कि आपने मेरी पिछली वीडियो में देखा होगा कि मैंने इंड़ुट कस्टम रोम से लेटेड पहला वीडियो डाला था जिसमें मैंने बताया था कि आपको एक फोन से अगर आप स्टार्ट कर रहे हो किसी कस्टम रोम का बेड़ करना या पॉर्टिंग करना तो आपको क्या-क्या जरूरी है जैसे कि आपने पिछली वीडियो में देख लेगा अगर नहीं देखा है तो अब एक कार्ड फ्लैश होगा उस कार्ड पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हो और जान सकते हो कि हमने स्िटेब वन वा स्टेब कैसे करना चाहिए स्टेब बास्ट इस पतारवनング करने से पहले से पहले जह लिए इस इस समौनें पास में या वन्प्टॉम में लेप आपके जो भी आपके पास है उसमें कौन को ड्राइवर इंस्टॉल करने चाहिए जिससे हमारा फोन डिटेक्ट करें या जितने भी आपके पास फोन है वो सभी फोन डिटेक्ट करें आपके फोन सभी वरकिंग हो जब आप किसी कुछ चीज़े फ्लैश करें चाहिए वो किस्टम रिकवरी हो या किस्टम रोम हो कुछ भी हो तो चलिए टाइम ने विज़ को तो हमने वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कौन-कौन से हमें ड्राइवर्स इंस्टॉल करने चाहिए अपने लेक्टॉप में चलिए स्टार्ट करते हैं जैसे कि आप देख सकते हो मैं अपना फोन केबिल से थ्रू कनेक कर देता हूं जैसे आपको असानी हो इसा ही फोन मैंने connect कर दिया है गाईज और चार्ज हो रहा है हमारा फोन और फोन जिसे आप connect कर लो तो आपको USB debugging on करना है और आपको इसको डिवाइस को लगाना है transfer फाइल पर साती साथ debugging कैसे on होगी आप जाहिए about phone में जाहिए और जो आपका model number है मैं वर्जन उस पर क्लिक करिए चार से पांच बार क्लिक करोगे तो आप आप का developer option on हो जाएगा फिर आपको कुछ नहीं करना है बैक जाना है additional settings में जाएए यहां पर आपको developer option देखने को मिल जाएगा जिसे कि यह रहा और मेरा पहले सी ओन है और मैं OEM Unlocking को on कर देता हूं जिसके तुरू मैं अपना bootloader unlock कर सकता हूं और उसके बाद मैं अपना process start कर सकता हूं सभी का जैसे कि आप देख सकते हो सारी चीजा on है चलते हैं अपनी स्कीन की तरफ तो गाइस हम लोग अपनी स्कीन की तरफ वापस आ चुके हैं और जैसे कि आप देख से तो मैंने आप पहले सी सारे फोल्डर में मैंने साइड ड्रावर डाल दी हैं कौन वाड़र आपको चाहिए कौन को सब्सक्रावर यूज करने हैं अगर आप से कोई भी गलड़ ड्रावर इंस्टॉल हो जाते तो आप इसकी मदद से सारे ड्रावर को हटा सकते हो कैसे हटा हो किसे मेरा यहां पर जब भी आप कनेक्ड करो फोन को फोन को यसे आप कनेक्ड करोगे तो परस्ट टाइम यह आटोमैटिक ड्रावर इंस्टॉल करेगा उसको इसको इस्टॉल होने दूज элем उसमें आप छेड़ कड़ी मत करेगा यह जब आटोमेटली के लिए सारी ड्राइवर इंस्टॉल कर लेगा खुछ से आपको कुछ करनी जोड़त नहीं पड़ेगी और आप अराम से ड्राइवर का मज़ा उठा पाऊगे और आपका फोन तुरन तुरन कनेक्ट होगा और किसी पर इसे ड्राइवर से आप देख सकते हो कौन को ड्राइवर है एटी ब्राइवर इंस्टॉलर रहे एदी बी सेकटआप सेबकू कालीब सेकिशन है जो कि आप image फाइल को चेंज कर सकते हो अपनी जिसे दूसरी डिवाइस में पोर्ड करना चाहो तो पोर्ड कर सकते हो उसके थ्रू अनलॉक टूल है जिससे हम अपना OEM अनलॉक करेंगे जिसे लाइक बूट लोडर अनलॉक करेंगे अपने फोन का यह flash setup है मी का कि अगर हमारा फोन कुछ ब्रिक हो जाता है तो हम लोग अपना custom room या फिर तो फिर हम अपना stock flash file को flash कर सकते हैं बहुत सांतरी किसे यह minimal adb and fastboot drive device है यह minimal adb and fastboot setup है इसमें क्या होगा कि आप आराम से adb या fastboot के command इसमें आप आराम से run करा सकते हो और अपने फोन को fastboot या adb के मदद से आप कुछ भी flash कर सकते हो और गाइज मोबिल असाइन है जो कि आप SP flash tool के लिए जो यूज होता है मैंने इसमें दे दिया अगर आपका Redmi Note 4 या कोई भी device अगर mtk based है तो इससे आप आराम से कर सकते हो यह usb driver गाइज रैंसंग का universal वाला है अराम सब इसको install करिएगा और सभी device अराम सब करनेक्ट होंगे यह SP flash tool मैंने दे दिया आपको universal ADV driver दे दिया मैंने और सारे जो अगर आपका ADV driver नहीं मिलता है आप इसके थुरू आप अराम से flash कर सकते हो इसमें क्या है कि आप जाके update driver करके अपने जो driver होगा जिस भी तरफ का उसको आप flash कर सकते हो यह रहा इसकी आइनाफ फाइल और usb ADV मैं आपको देगी चुका हूँ जो की मैं आपको बताई चुका हूँ तो गाईज यही सब drivers होते हैं मैं आपको driver दिखा देता हूँ जैसे कि properties में आएंगे device manager में आई यह जैसे कि आप देख सकते हो अभी मेरा device connected android device जैसे कि ADV device आप इसको जिससे आप मैं अगर नहीं दिखाता है तो आप uninstall मार दीजिए गए यहां से uninstall मारते ही जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ और यह driver मेरा चला गया अब मैं दुबारा connect disconnect करूँगा और फोन automatically driver install करेगा जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा जैसे कि आप देख सकते हो driver install हो रहा है इस चीज़ को अपने आप होने दीजेगा गाइस अगर आप इसमें कुछ छड़गानी करोगो तो यह आपका driver fail बता देगा और जैसी अगर यह fail हुआ तो आपका driver install नहीं होगा इसको automatically होने दीजेगा इसमें कुछ समय भी लग सकता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है जब भी आप पहले ही बार phone को connect करोगो तो इसी type का कुछ दिखेगा और इसको install होने दीजेगा और वीडियो को अंतक देखेगा लाइक करिए हमें subscribe करिजे और support जरू करिए वीडियो 100% जनुईने कोई fake वीडियो नहीं है और ये कोई तरीका आपको नहीं बताएगा किसी भी YouTube पे आप जाके देख सकते हो आपको मैं एकदम जनुईन वीडियो बताऊंगा जनुईन तरीका बताऊंगा अब कुछ भी समय में नहीं आता है तो आप हमें comment कर सकते हो और मैं आपको उसका solution दे दूँगा कोई दिक्कत की बात नहीं होगा आपको अगर आप इस किप कर दोगे तो आपका इड्राइवर इंस्टॉल नहीं होगा इस किप बिल्कुल मत करिए गाईज इसको अपने आप automatically होने दीजिए चाह जित्ता भी समय लगे अगर यह अपन डिवाइस इंस्टॉल हो चुका है तो गाईज अब मैं क्या करता हूं तो गाईज अब मैं क्या करता हूं कि अपने फोन पर वापस आता हूं और फोन को मैं डालता हूं अपने अब ट्रांसफर फाइल पर अगर से मैं ट्रांसफर फाइल पर डालता हूं तो देशकते हूं एडिवी रवाइस तो इंच्टाल हो चुका है क्या यह perfectly work कर रहा है या नहीं कर रहा है चलिए चख कर लेते हैं और गलते हैं कि वग करता है की नहीं करता क्या चलिए आपने यह स्क्रीन की तरफ ने गायज हमने अपनी स्क्रीन की तरफ वापस आ चुके हैं और हम लोग खुलते हैं डीवी एंड फास्वोड डिवाइस ए डी बी डिवाइसिस टर जैसा कि आप देख सकते हो हमारा परफेक्टली डिवाइस काम कर रहा है और हमारे डिवाइस डिटेक्ट भी हो चुका है आई होप आपको समझ में आ गया हो कि कौन को ड्रावर आपको इंस्टॉल करने कौन को नहीं करने आपको सबी ड्रावर मैं आज वरकिंग ड्रावर के नाम के फोट रमें कर दिया है इसको मैं जिप करके आपको लिंक डिस्क्रिक्शन में देऊगा अराम साब डौनूल करके सारे ड्रावर को इंस्टॉल कर लेजएगा आई होग आपको वीडियो पसंद आग वीडियो झाल झाल